शेवा ही मेरी पहचान शंकर सोनेजा अप देख रहे अँवा ही मेरी आप देख रहे है उल्लास लाइन बिलिटिंड शेहर की ताजा खबरे देखने के लिए हमारे नियूस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें कल उल्लस लाइन बुलिटे नियूस चैनल ने दोखादाएक इमारतों के विशय पर एक खबर दिखाई जिसमें अजब शहर के गजब कारणामों के बारे में बताया इस खबर चलने के बाद भारतिय जनतापार्टी के आमदार कुमार ऐलानी और पूरो नगर से वक राजेश विद्रिया ने पत्रकार परिशत कर बताया कि भारतिय जनतापार्टी शहर की जनता और दोखादाएक इमारतों के रहवासियों के साथ है और यह भी बताया कि इमारतों के जमीनी मालिकान हक वह इन इमारतों के रहवासियों का है जिसके लिए भारतिय जनतापार्टी इन रहवासियों के साथ है दरसल उल्लासनगर कैंप एक न्यू टेलिफोन एक्चेंज के सामने प्लाट नमबर 619, चीट नमबर 60 पर गुल मुहर पार्ग कोपरेटिव हाउसिंग सुसाइटी है जो तक्रीबन 30 साल पुरानी है यह इमारत दुखादाएक इमारतों के सूची में शामिल है मनबा की तरफ से इस इमारत पर तोरक कारवाई की जानी थी पर अब रहवासी खुदी इस इमारत को तोरना शुरू किया गया है इमारत वासियों का आरोप है कि पिछले कुछ समय से इनको परिशान किया जा रहा है उन्होंने यह भी बताया कि इमारत को बने 30 साल हो चुके हैं अब अमारत का रीडवलप होना है और अचानक से 30 साल बाद अमारत का लैंड ओनर पहुचता है अमारत वासियों ने बताया अचानक से सिटी सर्वे आफिस के अधिकारी वहां माप जूब करने पहुचे जिसका अमारत वासियों ने वरोद किया था शहर में इस तरह का यह कोई पहला वाक्या नहीं है यह मुद्धा जमीनी मालिकान हक हर दोखादाएक अमारत का सबसे बड़ा मसला है जहां अचानक 20 साल बाद, 25 साल बाद, 30 साल बाद लैंड ओनर जाग जाता है और बोलता है जमीनी मालिकान हक, सन्नत और जरूरी कागज तो अब भी मेरे नाम पर है तो यह जमीन मेरी है और दोखादाएक अमारतों के रहवासियों को परिशान किया जाता है अब इन सारी बातों को लेकर आमदार कुमार एलानी और राजेश विद्रया ने पत्रकार परिशत में क्या बताया आईए जानते हैं के आदमी परसु गहे थैं उसको तोने के लिए लेकिन मुलमौर पालवारी मेरे पास आई थे मैंने लेंगरिकर साप से बात की कि आप उनका बिल्डिन्गट तो रहे हैं लेकिन उनको एक डरसा है कि उनका आप बिल्डिंग तोडने के बाद में जो प्लाट बचेगा तो किसी की नजर है उसके उपर कि बिल्डिंग तूटने के बाद में जो प्लाट बचेगा तो कोई बिल्डर या कोई दूसरा कोई आदमी उसको कब जाना कर रहे इसके लिए वो लोग सोच रहते हैं पर बिलिडिंग खाली परी है लेकिन तूटे नहीं लेकिन लेंगेर्कर सहाबNे कहा वो बिलिडिंग कबें फी बिलिडिंग कोड़ल ली तोड़ना पड़ेगा लेकिन तो हमें फिलेट आउनर्स ने कहा या जो पिलाड ऊणर था उनका कोई रिश्टेदार या उनका कोई आया था सुनील माकिज़ा के नाम से जो मोजिनी कराने के लिए अंदर गुसा था तो फिलाड ऊंर्स ने उनको निकल के बाइब निकाला पिलाड कि एक तो एक तरप से फ्लैट ओनर्स शाप ओनर्स वो तकलीब में है गंबीर आज उनके उपर हादत चल लई है कोई बारे पे रह रहे हैं कोई यहां वहां पे रिष्टेदार के पास रह रहे हैं और उपर से प्लाट ओनर्स आके उनको टेंशन देवे कि यह प्लाट हम ले हैंगे ऐसा उनको सुनी में आया मैं सभी शेरवासियों को अपील करता हूं अगर ऐसी कोई भी वाक्या जो भी फ्लैट ओनर्स है चाई शाप ओनर्स है जो फ्लैट में पर्चेस करके रह रहे हैं या दुकान पर्चेस करके रहे हैं और जोनों ने 25-30-40 साल पहले बिल्डि नहीं है अगर कोई आके कबजा करता है या कोई आपको आके अंदर गुसने की कोशिश करता है मैं और अमारी पूरी भारते जंता पार्टी आपके साथ में रहेगी हम फ्लैट ओनर्स के साथ में है शाप ओनर्स के साथ में है कोई भी अगर कहां पे भी ऐसा कोई वाक्या हो तो हम लीगल में आपको मदद करेंगे हम पुरी प्रयास करें कोशिश करें जो फिलेट ओनर्स है शाप ओनर्स है उनको मालकाना हक मिले अभी हाली में एक जियार आए और दूसरा जियार आने वाला है जिसमें फिलेट ओनर्स है और शाप ओनर्स को तो उसका हक्वास्था हो सकता है अगर उसके अंदर उसकी property नहीं है अगर flat owner'sientes ने अपनी building या society बनाई है यहां building में रह रहे है, maintenance ब़र रहे हैं, बर्सों से रहे हैं और old building है अगर कोई आके सोचता है मैं इसके flat के उपर मेरा कब्जा हो अभी ऐसा नहीं होता है कि जो प्लाड आज या प्लाड बेचा बिल्डर को बिल्डर ने डेवलपर डेवलपर करके फ्लेट ओनर्स को बेचा और आगके हो सोचेगा कि मैं इसमें कब्जा कर दूँगा अभी मेरे को कोई बोलेगा नहीं तो सरसर गलत है उसके उपर 420 और मुकदमा चलेगा काईदे से कारवाई होगी मैं उनको विंती करता हूँ कोई भी ऐसा प्लाड ओनर अगर आपका उसके प्रापर्टी उसके अंदर है तो आप अपना प्रापर्टी में आप जता सकते हैं लेकिन प्लाड के उपर आपका कोई कब्जा नहीं होना चाहिए हम फ्लेट ओनर्स और शापनर्स के साथ में पूरी शहर में धन्यवाद जैहिंद जैजुलेगा देखे कल आपके ही कुछ न्यूज चैनल पर हमने यह न्यूज देखी थी उसमें मौफा करके एक एक्ट है मारास्ट्रा ओनर्शिप फ्लेट्स रेगुलाजेशन और प्रोमोशन आफ कंस्ट्रक्शन सेल मेनेजमेंट ट्रांसफर एक्ट नैंटी सिक्स्टी थी जिसके तहद पूरे मारास्ट्रा राज्य में कोई भी बिल्डर अगर कोई भी बिल्डिंग बनाता है बिल्डिंग पूरी होने के बाद सुसाइटी बनने के बाद पहले तो सुसाइटी उसको बनानी है लेकर अगर वो सुसाइटी नहीं बनाता है और फ्लेट ओनर सुसाइटी बनाते हैं तो सुसाइटी बनने के बाद बिल्डर उनको करके नहीं देता है, मतलब जमीन का मालकाना हक नहीं देता है, तो सोसाइटी खुद जाके डिपिटी डिरेक्टर आफ सोसाइटी रिजिस्टेशन के तहत, जिनकी थाना में आपिस है, वहाँ पर अप्लिकेशन करके और वहाँ से दीम्ड कन्विनन्स हासिल कर सकती है, ये कानून है, ये कानून में एक दूसरा प्रवादान है, कि अगर बिल्डर सोसाइटी बनने के बाद तीन मेने में कन्विनन्स नहीं करके देता है, तो उसको तीन साल की सजा है, और बिल्डर या उससे पहले जो लेंड डोनर्स थे, वो आज ऐसे समझते हैं, कि काड के उपर हमारा नाम है, सनद हमारे नाम पे है, तो आज भी जमीन हमारी है, ये दारणा बिल्कुल गलत है, आपको जमीन के बदले में फ्लैट्स बिल्डर ने दिये हैं, या बिल्डर ने खुद जमीन लेके बिल्डिंग मनाई है और फ्लैट्स बेचने के बाद उसको नफा मिला है तो बिल्डर का या जमीन के मालक का इसके उपर कोई भी अधिकार नहीं है इसमें अगर कोई भी बिल्डर या पहले जिसके नाम पे जमीन थी बिल्डिंग के उपर जमीन के उपर कबजा करने की कोशिश करेगा तो मौफा एक्ट के तहत उसको ऐसा करने के लिए साथ साल की जो सजा है वो भी होगी साथ में दूसरे इंडियन पेनिल कोड ऐपी सी की भी धाराएं अट्रेक्ट होगी और उनके ओपर कारवाई होगी इसके लिए आमदार और पूरी भारतिय जनता पार्टी की टीम उन सभी दुकानदारों मकान मालकों फ्लेट्स ओनर्स के स किसे मिले किसी कोड़ेक्टर है को गाइडमें ले देखिए अभी हम कल भी मंत्रा ले जा रहे हैं लगबग कई मैनों से हम हर मंगलवार को आमदार के नित्रत्वा में मंत्रा ले जाते हैं वहाँ पर सीम साब से मिलते हैं गागरानी साब से मिलते हैं नितिन करिट साब से मि अभी लगबग ये रेडी हो गया है कि जिन लोगों ने अपना Flate का, दुकान का Registration, जमीनों का नहीं करवाया है, उनके लिए एक Em lipstick scheme लाई जाएगी, कि वो एमनिस्टी scheme में वो Nominal Penalty भरकर, अपनी Registration करके, एक बार registration उनकी हो जाएगी, तो उनकी society भी बन सकती है society बनने के बाद में उनको सरकार convenience deed करके देगी deemed convenience अगर उसको builder करके देता है तो ठीक है अगर builder आगे नहीं आता है तो सरकार के पाद अधिकार है उनको deemed convenience करके देगी और इसके बाद उनका पूरा जमीन के ओपर, बिल्डिंग के ओपर मालका ना हक इस्तापित हो जाएगा तो किसे पॉंटेक्ट करेक्ट का आके मिले देखिए आमदार का कारेल है पुरा दिन यहां खुला है मेरा शेरावाली पैलेस जुलेलाल स्कूल के पास में उलासनगर दो में कारेल है वो भी खुला है मेरा मोबाइल नमबर मैं आपको कई बार दे चुका हूँ 9822660055 आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं किसी तरप की भी आपको हेल्प होगी हम आके आपके पास जरूर पहुचेंगे उलासलैन बुलेटेन को सबस्क्राइब करें बैल आइकोन दबाए और देखिए उलासलैन बुलेटेन की निउस सबसे पहले आपके मोबाइल पर